अस्सलामुअलैकुम, आज मैं बना रही हूँ अरबी गोश्त। तो ये मेरा 300 ग्राम गोश्त है। बहुत से लोग कहते हैं अरबी गोश्त खाने में अच्छा नहीं लगता, टेस्ट नहीं आता, अरबियाँ चिपचिपी हो जाती हैं, लेकिन इस तरह बनाएं arbi chipchipangi कभी नहीं। तो मेरी तीन तीन सौ ग्राम गोश्त था और 200 ग्राम अरबियाँ, जो मैंने इस तरह छोटी छोटी अरबी ली है गोल गोल, तो उसे मैंने कट कर लिया। बीच में इसे मैंने एक कट मारा है और इसे अच्छे से छील ली और इसे मैंने वॉश करके रख लिए हैं। तो अब हम इसमें चिपचिपापन नहीं आए तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एक भगोने में पहले पानी रखेंगे और उसको गुनगुना होने के लिए वेट करेंगे। तो उसमें डाल देंगे गर्म पानी में अपनी अरबियाँ। तो इसके अंदर हमें एक खद्दा लेना है, सिर्फ एक खद्दा। हमें अरबियाँ को इसमें नहीं पकाना, कुछ नहीं करना, सिर्फ एक खद्दा आने का वेट करना है और डाल देना उसमें नमक। तो हमारे इसमें एक खद्दा आ गया है। तो हम इसे अपनी सारी अरबियाँ निकाल लेंगे एक छलनी के अंदर। छलनी की मदद में जो सारा पानी निकल जाए और इसे वॉश कर लें। तो इसे अच्छे से सारा पानी वॉश कर लें, जो हमने एक्स्ट्रा नमक डाला था वो सब निकल जाएगा। अब आगे चलते हैं। हमने कुकर रख दिया है अपना गैस पर, इसमें डाल दिया अपना रिफाइंड ऑयल। तो हमने जो अरबियाँ वॉश करी थी वो इसमें डाल देंगे। तो हमें सिर्फ दो मिनट के लिए इसके अंदर अरबियाँ अपनी अच्छे से पूरी, ना मुझे लाइट ब्राउन करनी ना गोल्ड ब्राउन करनी, सिर्फ दो मिनट के लिए हल्का पिंक करनी है। तो देखिए मेरी अरबी हल्के पिंक हो गई हैं। अभी निकाल लेते हैं इसे एक प्लेट में और आगे चलते हैं उसकी आगे चलते हैं इसकी आगे जो हमारा जो तेल रिफाइंड ऑयल बचा है उसके अंदर डालेंगे अपना खड़ा मसाला। तो मैं आपको मसाले दिखा देती हूँ। मैं मसाले कम यूज़ कर रही हूँ क्योंकि मैं पिसा हुआ गरम मसाले डालूँगी। ये मैंने इलायची ली है छः सात और छोटा थोड़ा ज़ीरा, दो लौंगें, एक बड़ी इलायची, एक वाइट वाली इलायची, दो दालचीनी के टुकड़े छोटे छोटे। तो इसको डाल देते हैं अपने रिफाइंड ऑयल में। तो जो हमारा रिफाइंड ऑयल वो ये वही वाला रिफाइंड ऑयल है जिसमें हमने अपनी जो अरबियाँ थी ना, अपने अपने अरबियाँ दो मिनट के इसलिए इसमें पकाई थी तो वो लाइट ब्राउन हो गई थी। हमें हल्की पिंक करनी है, हमें डार्क ब्राउन नहीं करनी। ये मैंने दो बड़ी प्याज ली हैं, तो मैंने इसे बारीक काट लिया है दो बड़ी प्याज को। अभी इसको भी उसी रिफाइंड ऑयल में डाल देते हैं जिसमें हमने अपने मसाले खड़े मसाले डाले हैं। तो हमें इसे भी लाइट ब्राउन डार्क ब्राउन नहीं करनी, इतना याद रखें। हमें इसे कुछ नहीं करना, सिर्फ हमें इसका कच्चापन निकालना है। हमें इसे ज़्यादा देर कुकर में नहीं छोड़नी। हमें जैसे इसका कच्चापन निकलता है वैसे ही इसके अंदर हम अपना सामान ऐड करेंगे। और सबसे पहले जो हमारा ऐड करेंगे वो हमारा गोश्त होगा। तो हम सबसे पहले इसके अंदर अपना गोश्त ऐड करेंगे। जो हमने अपना गोश्त वॉश करके रख रखा है वो हम इसके अंदर अब डाल देंगे, क्योंकि हमारी प्याज का कच्चापन निकल चुका है।
इसको भी हम कम से कम एक से दो मिनट इसी के अंदर अच्छी तरह चलाएंगे। उसमें मैं डाल रही हूँ टू स्पून अदरक, वन स्पून लहसुन और इसी में डाल रही हूँ वन स्पून मिर्ची पाउडर, एक हाफ़ स्पून हल्दी पाउडर, दो स्पून धनिया पाउडर। और अब इसमें डाल रही हूँ मेरी काली मिर्च थोड़ी सी, थोड़ा सा गरम मसाला पिसा हुआ और इसके अंदर मैं डालूँगी हाफ़ गिलास पानी। तो मैं इसके अंदर हाफ़ गिलास पानी डाल रही हूँ और इसे अच्छे से चला दूँगी क्योंकि मुझे गोश्त गलाना है। तो हम गोश्त गलाने के बाद सबसे पहले लास्ट में, सबसे लास्ट में जा रहा है हमारा नमक। तो इसको हम कुकर को बंद कर देते हैं। अब इसके जितनी हमें कुकर गोश्त अपना गलाना है उतनी सीटियाँ ले लेते हैं। वैसे नॉर्मली गोश्त को गलाने में छः सात सीटियाँ तो लगानी पड़ती हैं। तो मेरी गोश्त देखती हूँ गला या नहीं गला। देखिए मेरा जो गोश्त है ऐसा लग रहा है अब भुन चुका है। मैंने बिल्कुल ठीक एकदम सही टाइम पे खोला है। तो अपनी बोटी चेक कर के इसके अंदर जो थोड़ा सा एक्स्ट्रा पानी है उसको थोड़ा सा और हाई फ्लेम पर भून लेते हैं और इसमें डाल देते हैं फिर अपनी अरबी। तो इसी अरबी को हम जब डालेंगे तो एक से दो मिनट तक और इसी अपने भुने हुए मसाले में चलाएंगे। तो देखिए जो मैंने ये अरबी डाली है इसे एक से दो मिनट इसी के अंदर इस तरह ही चलाते रहना है। जो एक्स्ट्रा जो पानी होता है ना गोश्त का, जो हमारा भुना नहीं था वो भी भुन जाएगा। और जब हमारा गोश्त भुन जाए तो उसके अंदर डाल देंगे हम फुल गिलास पानी। तो मैंने फुल गिलास यहाँ पानी डाल दिया और इसे अच्छे से चला दिया है। तो अब इसको क्या करेंगे हम, इसको सीटी हमारी एक से दो में हमारी अरबियाँ गल जाएंगी। तो पहले हम एक सीटी लगा कर चेक करेंगे। ये मैंने हरी मिर्च और हरा धनिया काट लिया है क्योंकि हमें ऊपर से डेकोरेट करना है और हरी मिर्चें बहुत अच्छी लगती हैं। हरी धनिया का तो खुशबू अलग होती है। और मैंने कुकर खोल के देखा तो मैंने अरबी चेक करी हूँ, बहुत अच्छा माशाल्लाह बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। मेरी होगी आपकी प्लेटिंग तैयार। ये मैंने निकाल दिया। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।